नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 1 नवंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार के इन जिलों में लग रहा नियोजन सह व्यावसायिक मार्गदर्शन मेला 2023। सब्जियों की खेती करने पर पाएं बम्पर सब्सिडी। मतदाता सूची में नाम जोड़ने और सुधारने का होगा एक ही फॉर्म। आपके जीवन से जुड़े कई नियमों में आज से होगा बदलाव। शुभमन गिल इस खिलाड़ी को मानते हैं अपना आदर्श। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। AAI Junior Executive के चार सौ छियानवे पदों पर निकली भर्ती। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की ओर से जूनियर एग्जीक्यूटिव के चार सौ छियानवे पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot A A I dot A E R O slash E N slash career slash recruitment पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं आवेदन करने की शुरुआत आज से हो रही है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो भौतिक विज्ञान और गणित के साथ विज्ञान में 3 साल की पूर्णकालिक नियमित स्नातक डिग्री या किसी भी विषय में इंजीनियरिंग में पूर्णकालिक नियमित स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। शैक्षणिक योग्यता से जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए एक बार अधिसूचना जरूर देख लें। आपके जीवन से जुड़े कई नियमों में आज से होगा बदलाव। आज से नवंबर महीने की शुरुआत हो रही है। ऐसे में हर महीने की पहली तारीख की तरह इस महीने की पहली तारीख को भी कुछ नियम में बदलाव होने वाले हैं, जिसका असर आपकी जेब पर पड़ सकता है। बता दें कि आज से insurance regulatory and development authority of India ने सभी बीमा धारकों को केवाईसी कराना अनिवार्य कर दिया है, जिसका आपके क्लेम पर असर पड़ने वाला है। यदि आप नियम का पालन नहीं करते हैं तो आपका क्लेम रद्द कर दिया जाएगा। इसके अलावा राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र की मानित 100 करोड़ रुपए और उससे ज्यादा के कारोबार करने वाले बिजनेस को 1 नवंबर से 30 दिनों के अंदर ई चालान पोर्टल पर जीएसटी चालान अपलोड करना होगा। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने 20 अक्टूबर को जारी अपने बयान में कहा है कि नवंबर महीने की पहली तारीख को इक्विटी डेरिवेटिव सेगमेंट पर लेन देन शुल्क बढ़ाने की बात कही है। अमेजन ने अपने बयान में कहा है कि वह किंडल पर सपोर्टेड फाइलों के लिए सपोर्ट को खत्म कर रहा। साथ ही यह भी कहा है कि 1 नवंबर से एमओबीआई फॉर्मेट का सपोर्ट नहीं करेगा। 1 नवंबर से गैस सिलेंडर की कीमत में भी बदलाव किया जा सकता है। इसके साथ ही भारत सरकार ने लैपटॉप इंपोर्ट, पर्सनल कंप्यूटर और कई इलेक्ट्रॉनिक चीजों के इंपोर्ट पर 30 अक्टूबर तक छूट दी थी। अब कहा जा रहा है कि 1 नवंबर से इन नियमों में किस तरह के बदलाव होंगे यह कहना मुश्किल है। इसको लेकर कोई आधिकारिक जानकारी साझा नहीं की जा रही।
आज है KarvaChauth का व्रत, पति की लंबी उम्र के लिए महिलाएं रखेंगी Nirjala व्रत। आज यानी कि 1 नवंबर को हिंदू महिलाओं का सबसे बड़ा त्योहार KarvaChauth है। आज के दिन महिलाएं अपनी पति की लंबी उम्र के लिए Nirjala व्रत रखती हैं। बता दें कि आज के दिन महिलाएं सुबह से लेकर चांद निकलने तक ना कुछ खाती हैं और ना ही कुछ पीती हैं। मालूम हो कि व्रत शुरू होने से पहले सास अपनी बहुओं को सरगी देती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि KarvaChauth का व्रत हर साल कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को रखा जाता है। अगर हम इसके शुभ मुहूर्त की बात करें तो वैदिक पंचांग के अनुसार व्रत सुबह छह बजकर तैंतीस मिनट से रात आठ बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। वहीं KarvaChauth के पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट से शाम छह बजकर चौवन मिनट तक है। मालूम हो कि आज चंद्रोदय होने का समय आठ बजकर पंद्रह मिनट पर है। महिलाओं के बीच KarvaChauth व्रत का खास महत्व है। अब मौसम विभाग देगा AQI की एडवांस जानकारी। बिहार में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए बिहार सरकार की ओर से एक नया प्लान बनाया गया है, जिसके तहत अब patna मौसम विज्ञान केंद्र के द्वारा बिहार के प्रमुख शहरों में प्रदूषण की स्थिति का पूर्वानुमान भी जारी किया जाएगा। मालूम हो कि मौसम विज्ञान केंद्र patna के अनुसार पूर्वानुमान में वायु सूचकांक, वायु गुणवत्ता और हवा के प्रवाह की जानकारी दी जा रही है। बता दें कि यह सेवा बिहार की राजधानी patna में शुरू हो गई है। वहीं आने वाले दिनों में इसे गया, भागलपुर समेत पूरे राज्य में लागू किया जाएगा। मालूम हो कि patna मौसम विज्ञान केंद्र के द्वारा प्रदूषण की गंभीरता क्या है, इसके अलग अलग रंगों के जरिए अलर्ट के रूप में जारी किए जा रहे हैं। वहीं केंद्र द्वारा इसके वेबसाइट और सोशल मीडिया ग्रुप में साझा किया जा रहा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हवा की स्थिति की जानकारी और एहतियात से सुझाव पहुंचाए जा सके। बिहार के इन जिलों में लग रहा नियोजन सह व्यावसायिक मार्गदर्शन मेला 2023। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा निदेशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण की पहल से नियोजन सह व्यावसायिक मार्गदर्शन मेला 2023 का आयोजन किया जा रहा है, जिसके तहत राज्य के सभी जिलों के तकनीकी एवं गैर तकनीकी क्षेत्र में योग्यता रखने वाले आवेदकों के लिए निजी क्षेत्र में रोजगार पाने का सुनहरा अवसर उपलब्ध करवाया जाता है। बता दें कि इसके तहत 1 और 2 नवंबर को saran के छपरा के राजेंद्र महाविद्यालय में प्रमंडलीय स्तर पर 2 दिवसीय रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा। तो वहीं 6 नवंबर 2023 को kishanganj के जयशहीद अशफाकुल्लाह खान स्टेडियम में जिला स्तर पर एक दिवसीय रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है। इसके अलावा 8 और 10 नवंबर को अररिया और katihar में जिला स्तर पर एक दिवसीय रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा। अगर हम इसके समय की बात करें तो यह रोजगार मेला सुबह साढ़े दस बजे से शाम 4 बजे तक आयोजित किया जाएगा। इसमें भाग लेने के इच्छुक अभ्यर्थी को NCS portal की वेबसाइट www.ncs.gov.in पर निबंधन कराना आवश्यक है। हालांकि निबंधन कराने की व्यवस्था आयोजन स्थल पर भी उपलब्ध होगी। विस्तृत जानकारी के लिए संबंधित जिला के नियोजनालय कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं।
बिहार विधवा पेंशन योजना का ऐसे उठाए लाभ। बिहार सरकार की ओर से राज्य में कई योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिनमें से एक विधवा पेंशन योजना है, जिसका नाम लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना रखा गया है। बता दें कि यह योजना प्रदेश में रहने वाली आर्थिक रूप से कमजोर विधवा महिलाओं के लिए है, ताकि उन्हें आर्थिक सहायता देकर उनके जीवन को थोड़ा आसान बनाया जा सके। मालूम हो कि इस योजना के अंतर्गत प्रति माह चार सौ रुपए से पाँच सौ रुपए तक सरकार की ओर से दिए जाते हैं। हालांकि इस योजना का लाभ लेने के लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत विधवा महिला अठारह वर्ष से ऊपर की होनी चाहिए, परिवार की वार्षिक आय साठ हजार रुपए से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और साथ ही महिला बेसहारा होनी चाहिए। ऐसे में जो लोग इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं वह H T T P S colon slash slash service online dot B I H A R dot G O V dot in slash पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस योजना के लिए जिन दस्तावेजों की आवश्यकता है उनमें विधवा महिला का आधार कार्ड, राशन कार्ड, पति की मृत्यु प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर, बैंक डिटेल और पासपोर्ट साइज फोटो की जरूरत है। इंडक्शन ट्रेनिंग को लेकर के के पाठक ने सभी डीएम को लिखा पत्र। दो नवंबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा नवनियुक्त शिक्षकों को patna के गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र वितरित किया जाएगा और फिर इसके बाद चार नवंबर से इंडक्शन ट्रेनिंग की शुरुआत होगी, जो कि राज्य के सतहत्तर शैक्षणिक संस्थानों में की जाएगी। एसएमएस को लेकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा राज्य के सभी जिलों के डीएम को पत्र लिखा गया है, जिसमें इंडक्शन ट्रेनिंग को लेकर गाइडलाइन दिया गया है। बता दें कि इस पत्र में तीन बिंदुओं पर प्रमुख रूप से ध्यान देने को कहा गया है, जिसमें इंडक्शन ट्रेनिंग में विद्यालय अध्यापकों की जो संख्या बताई जा रही है उसके अनुसार विद्यालय अध्यापक प्रशिक्षण संस्थान में उपस्थित हैं अथवा नहीं। दूसरा यह कि कितने विद्यालय अध्यापक प्रशिक्षण से गायब हैं या इन शैक्षणिक संस्थाओं के कितने टेक्निकल फैकल्टी गायब हैं, इस पर भी नजर रखें। तीसरा, विद्यालय अध्यापकों को आप या वरीय अधिकारी भी संबोधित करें और अपने राज्य के शैक्षणिक व्यवस्था के बारे में बताएं। सूबे के तीन सौ पच्चीस पंचायत सरकार भवन निर्माण का रास्ता हुआ साफ। प्रदेश में तीन सौ पच्चीस पंचायत सरकार भवन के निर्माण को लेकर जमीन की तलाश पूरी हो गई है। इसके साथ ही इसकी जानकारी भी योजना एवं विकास भवन को दे दी गई है। ऐसे में अब विभाग की ओर से इन पंचायतों में पंचायत सरकार भवन के निर्माण की योजना पर शीघ्र काम शुरू किया जाएगा। मालूम हो कि इसके पहले राज्य सरकार के द्वारा तीन सौ सत्रह पंचायतों में पंचायत सरकार भवन के निर्माण को हरी झंडी दी गई थी। वहीं इसके निर्माण को लेकर विभाग की ओर से टेंडर भी जारी कर दिया गया है और अब इसके निर्माण को पूरा करने का लक्ष्य एक साल के अंदर रखा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार के द्वारा दो हज़ार पंचायत सरकार भवन के निर्माण की योजना पर काम किया जा रहा। वर्तमान में एक हज़ार पाँच सौ सत्रह पंचायत सरकार भवन बनकर तैयार हो चुके हैं, जबकि आठ सौ सत्तावन पंचायत भवन निर्माण का कार्य जारी है।
बिहार के पर्यटन में आज हम बात करेंगे जल मंदिर के बारे में। जल मंदिर पावापुरी में स्थित है। यह स्थान भगवान महावीर के निर्वाण प्राप्ति के लिए विख्यात है। यह मंदिर जैन धर्म के अनुयायियों के लिए अति पवित्र माना जाता है। जल मंदिर उस स्थान को चिन्हित करता है जहां भगवान महावीर का अंतिम संस्कार किया गया था। कहा जाता है कि उनके अंतिम संस्कार की चिता से राख की बड़ी मांग थी। जल मंदिर जैसा कि नाम से पता चलता है कि कमल के साथ खिलने वाली झील के बीच में एक मंदिर है। सुंदर मंदिर का मुख्य देवता भगवान महावीर की बहुत पुरानी चरण पादुका है। यह उस स्थान का प्रतीक है जहां भगवान महावीर के पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार किया गया था। मान्यता है कि इस मंदिर का निर्माण भगवान महावीर के बड़े भाई राजा नंदीवर्धन ने करवाया था, जिसका समय समय पर जीर्णोद्धार होता रहा है। वर्तमान संरचना संगमरमर से बनी है और कमल के फूल से भरे तालाब के बीचों बीच है। यह मंदिर लाल बलुआ पत्थर से बने 600 फीट लंबे पुल के माध्यम से सुलभ है। मंदिर के अंदर भगवान महावीर और उनके शिष्यों से पैरों के निशान है। इस मंदिर के शांत एवं मनोरम वातावरण मन को भाव विभोर कर देते हैं। बिहार में खेल प्रशिक्षकों की होगी भर्ती, इस दिन तक करे आवेदन। राज्य में खेल का इकोसिस्टम विकसित किया जा सके, इसको लेकर बिहार सरकार की ओर से कई प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में संविदा पर खेल प्रशिक्षक भी रखे जाएंगे, जिन्हें मानदेय के रूप में पच्चीस हजार रूपए से लेकर पचास हजार रूपए तक दिए जाएंगे। इसको लेकर प्रशिक्षकों की न्यूनतम आयु 25 वर्ष और अधिकतम आयु 45 वर्ष निर्धारित की गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करने के इच्छुक प्रशिक्षक हैं, वे 23 नवंबर 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन स्क्रूटनी के लिए 5 सदस्यीय समिति का गठन किया गया है, जिसमें अन्य सदस्य के रूप में कला संस्कृति एवं युवा विभाग के संयुक्त सचिव, बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के संयुक्त सचिव, छात्र एवं युवा कल्याण के सहायक निदेशक और युवा कल्याण के सहायक निदेशक होंगे। बिहार के क्रिकेटर का भारतीय अंडर 19 टीम में हुआ चयन। बिहार के samastipur जिले स्थित ताजपुर प्रखंड के नवोदित क्रिकेटर वैभव सूर्यवंशी का चयन बीसीसीआई द्वारा गुवाहाटी में आयोजित किए जाने वाले चैलेंजर ट्रॉफी प्रतियोगिता में भारत की अंडर 19 बी टीम में किया गया है, जिसमें वो भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। मालूम हो कि इन दिनों वैभव बेंगलुरु में चल रहे अंडर 23 मैच में बिहार की टीम की ओर से खेल रहे हैं। वहीं वैभव के भारतीय अंडर 19 टीम में चयन होने पर अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी अनुकूल राय के पिता सुधाकर राय, जिला क्रिकेट संघ के पदाधिकारी, बीसीए के पूर्व कोषाध्यक्ष प्रवीण कुमार ने खुशी व्यक्त करते हुए शुभकामनाएं दी हैं। वहीं उन्हें बधाई देने वाले लोगों का सोशल मीडिया पर भी तांता लगा हुआ है। मालूम हो कि वैभव सूर्यवंशी के द्वारा एक साल में जिला से लेकर राज्य स्तर तक के मैचों में 10 से अधिक शतक लगाया जा चुका है। मतदाता सूची में नाम जोड़ने और सुधारने का होगा एक ही फॉर्म। अगर आप भी मतदाता सूची में नाम जोड़ना या सुधारना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इसको लेकर एक ही फॉर्म प्रपत्र 8 भरना होगा। मालूम हो कि यह फॉर्म मल्टीपर्पज के लिए बनाया गया है ताकि इससे पात्र नागरिकों को मतदाता सूची से संबंधित कार्य किए जाने में कोई असुविधा न हो। मालूम हो कि पहले भिन्न भिन्न कार्यों के लिए अलग अलग फॉर्म होते थे। वहीं मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इन सब के अलावा वोटर हेल्पलाइन ऐप को अपने मोबाइल में भी अपलोड करके कोई भी व्यक्ति स्वयं भी मतदाता सूची में नए नाम शामिल कर सकता है या त्रुटियों को दूर करने संबंधी प्रक्रिया को पूरा कर सकता है और साथ ही अपने दावे के सत्यापन के लिए संबंधित दस्तावेज को भी अपलोड कर सकता है।
सब्जियों की खेती करने पर पाएं बम्पर सब्सिडी। बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा राज्य में सब्जी की खेती करने के लिए किसानों को उद्यान निदेशालय कृषि विभाग की सब्जी विकास योजना के अंतर्गत अनुदान उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। बता दें कि इस योजना के तहत वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में ब्रोकली, रंगीन शिमला मिर्च, बीज रहित खीरा और बैगन की खेती करने के लिए अनुदान दिए जा रहे हैं। मालूम हो कि इस योजना के तहत राज्य के patna, मगध के साथ तिरहुत प्रमंडल के जिले के किसानों को खेती करने के लिए अनुदान पर पौधों को उपलब्ध करवाया जाएगा। ऐसे में एक पौधे की कीमत दो रुपए है, जिस पर पचहत्तर प्रतिशत का अनुदान सरकार की ओर से किसानों को दिया जाएगा। हालांकि इस योजना का लाभ लेने के लिए किसानों को उद्योग विभाग के portal H T T P S colon slash slash Udyami dot Bihar dot G O V dot in slash पर जाकर आवेदन करना होगा। बिहार के इस जिले में खुलेंगे सत्ताईस नए बालू घाट। बहुत जल्द ही बिहार के भोजपुर जिले में 27 नए बालू घाट खुलने वाले हैं। इसको लेकर सिया के द्वारा मंजूरी दे दी गई है। वहीं भोजपुर में 27 नए बालू घाटों के खुलने से राज्य में बालू घाटों की कुल संख्या इकसठ हो जाएगी। मालूम हो कि इन 27 नए बालू घाटों में गंगा और सोन दोनों से जुड़े बालू घाट शामिल है। ऐसे में अब जब बालू घाटों को खोलने की मंजूरी दे दी गई है तो इसी सप्ताह जिले में लिखित आदेश आने पर जिला प्रशासन के द्वारा और खनन विभाग के द्वारा सभी सत्ताईस बालू घाटों की नए सिरे से नीलामी की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि अगले माह नीलामी हो जाएगी। अगर जिले में ये सत्ताईस नए बालू घाट खुलते हैं तो एक तरफ जहां बालू का कारोबार बढ़ेगा, वहीं दूसरी ओर आम लोगों को रोजगार भी मिलेगा और साथ ही विभाग का खजाना भी बढ़ेगा। इस बारे में भोजपुर डीएम राजकुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि नए बालू घाटों के शुरू होने से इससे जुड़े कई प्रकार की व्यवस्था में भी बढ़ोतरी होगी। पछुआ हवा के कारण तापमान में आई कमी। प्रदेश के तापमान में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। प्रदेश में कहीं गर्मी तो कहीं ठंडी जैसे एहसास हो रहे हैं। खासकर दोपहर में लोगों को तीखी धूप का सामना करना पड़ता है। प्रदेश में इन दिनों न्यूनतम तापमान में गिरावट देखी जा रही है। साथ ही शाम को ग्रामीण इलाकों में लोगों को सुबह शाम सिहरन जैसी स्थिति रहने लगी है। विभाग की माने तो लोगों को सुबह को धुंध की स्थिति देखने को मिलेगी। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया जा रहा है कि दस नवंबर के बाद ठंड में बढ़ोतरी होने की संभावना है। पछुआ हवा की मजबूत स्थिति तापमान में लगातार गिरावट करती जाएगी। वहीं दीपावली व छठ पूजा के दौरान लोगों को ठंड का एहसास होगा। बता दें कि राजधानी patna के साथ ही प्रदेश के अठारह जिलों के न्यूनतम तापमान में आंशिक गिरावट आई है। वहीं उत्तर बिहार के कई स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे के कोहरे का प्रभाव बना रहने वाला है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Abdul Qavi Desnavi के बारे में। Abdul Qavi Desnavi का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ तीस में हुआ था। यह एक भारतीय उर्दू भाषा के लेखक, आलोचक, ग्रंथ सूची और भाषाविद थे। उन्होंने उर्दू साहित्य पर कई किताबें लिखी। उनके काम में मौलाना अबुल कलाम आजाद, मिर्जा गालिब और अलामा मोहम्मद इकबाल के बारे में शामिल था। उन्हें साहित्यिक काम के लिए कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। वह फरवरी उन्नीस सौ इकसठ में सैफिया पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में उर्दू विभाग में शामिल हुए। वह सैफिया कॉलेज के उर्दू विभाग के प्रोफेसर और प्रमुख बन गए। वह भारत और उर्दू जगत में एक प्रसिद्ध साहित्यकार थे। उनके नाम पर पचास से अधिक पुस्तकें हैं, जिनमें से कुछ है भोपाल और गालिब, मोताला एक खुतूत गालिब, तालीश ए आजाद, एक शहर पांच मशाहिर और हयात ए अबुल कलाम आजाद। एक नवंबर 2017 को गूगल ने Abdul Qavi Desnavi के सत्तासीवें जन्मदिन के सम्मान में एक गूगल डूडल दिखाया। CM Nitish ने एशिया के सबसे बड़े इथेनॉल प्लांट का किया उद्घाटन। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के मौके पर nalanda जिले के हिलसा अनुमंडल स्थित सरदार पटेल कॉलेज परिसर में सरदार पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया गया और इसके साथ ही उनके द्वारा नवनिर्मित प्रशासनिक भवन का भी उद्घाटन किया और विज्ञान भवन का शिलान्यास भी किया गया, जिसे एक दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया जाना है। वहीं इसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वेन प्रखंड के अड़ावा गाँव पहुंचे, जहाँ उन्होंने एशिया के सबसे बड़े 600 करोड़ रुपए की लागत से पटेल एग्रो इंडस्ट्रीज में तैयार किए एथेनॉल प्लांट का उद्घाटन किया। बता दें कि CM Nitish के nalanda आगमन को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे। वहीं इस दौरान CM Nitish के साथ कई गणमान्य लोग मौजूद रहे। लंदन में आयोजित डब्ल्यूटीएम में पहली बार बिहार करेगा शिरकत। इन दिनों बिहार के उप मुख्यमंत्री सह पर्यटन मंत्री तेजस्वी यादव जापान दौरे पर हैं, जहां वे Bihar Tourism को बढ़ाने को लेकर काम कर रहे हैं। वहीं अब बिहार बहुत जल्दी लंदन में आयोजित होने वाले डब्ल्यूटीएम यानी कि वर्ल्ड ट्रैवल मार्केट में भी पहली बार शिरकत करने वाला है। बता दें कि डब्ल्यूटीएम का आयोजन आगामी छह से आठ नवंबर तक होगा। ऐसा माना जा रहा है कि इसमें बिहार के भाग लेने के बाद Bihar Tourism को काफी बढ़ावा मिलेगा। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस आयोजन में बिहार पर्यटन निगम के निदेशक विनय कुमार राय, बिहार राज्य टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के जनरल मैनेजर अभिजीत कुमार समेत कुल चार लोग चार नवंबर 2023 को लंदन के लिए रवाना होंगे, जहां बिहार का हॉल नंबर एस ग्यारह स्थित स्टैंड नंबर दो सौ दस होगा। जेडीयू को लेकर सुशील मोदी ने कर दी बड़ी भविष्यवाणी। बीते दिन बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा जेडीयू को लेकर एक बड़ी भविष्यवाणी की गई है। उन्होंने कहा कि जेडीयू ने 30 अक्टूबर को अपना 20वां और अंतिम स्थापना दिवस मना लिया, लेकिन अगला स्थापना दिवस मनाने से पहले पार्टी समाप्त हो जाएगी। उन्होंने कहा कि पिछले तेरह सालों से जेडीयू की ताकत घट रही है। जदयू ने अपनी स्थापना के समय जिन ताकतों को अपना और बिहार के विकास का शत्रु माना था, उन्हीं ताकतों से दोस्ती कर पार्टी ने खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली। लालू यादव से हाथ मिलाने और तेजस्वी यादव को अपना सियासी वारिस घोषित करने के बाद जेडीयू के अलग अस्तित्व का कोई औचित्य ही नहीं रहा। पार्टी के सांसदों और विधायकों को अब अपना भविष्य अंधकार में दिख रहा है। अब नीतीश कुमार का कोई जनाधार नहीं है। लव कुश और अति पिछड़ा वोट बीजेपी की तरफ आ चुका है। शुभमन गिल इस खिलाड़ी को मानते हैं अपना आदर्श। भारतीय टीम के ओपनर शुभमन गिल के द्वारा उस खिलाड़ी का नाम बताया गया है जिन्हें वो अपना आदर्श मानते हैं। बता दें कि शुभमन गिल के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स के शो पर बातचीत करते हुए बताया गया कि मौजूदा समय में उनके फेवरेट क्रिकेटर विराट कोहली हैं, लेकिन जब वे बड़े हो रहे थे उस दौरान उनके फेवरेट और आदर्श क्रिकेटर सचिन सर थे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आईसीसी विश्व कप 2023 में अब तक शुभमन गिल के द्वारा चार मैचों में केवल 104 रन ही बनाए जा सके हैं और औसत भी महज 26 का रहा है। वहीं एशिया कप में शुभमन गिल का प्रदर्शन देखने लायक था। उन्होंने शानदार बल्लेबाजी करते हुए टूर्नामेंट में खेले गए छह मैचों में 302 रन मारे थे। हालांकि विश्व कप के आगाज से ठीक पहले गिल डेंगू की चपेट में आ गए थे, जिसके चलते वह ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के खिलाफ नहीं खेल सके थे। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। कलकत्ता में अठारह सौ इक्यासी को ट्राम सेवा सियालदाह तथा अर्मेनिया घाट के बीच शुरू हुई। स्वतंत्रता सेनानी तारकानाथ दास ने कैलिफोर्निया के सैन फ्रांसिस्को शहर में गदर आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ तेरह में की। भारत में उन्नीस सौ पचास में पहला भाप इंजन चितरंजन रेल कारखाने में बनाया गया। जय नारायण ने उन्नीस सौ बावन में राजस्थान के मुख्यमंत्री पद को ग्रहण किया। उन्नीस सौ छप्पन में कर्नाटक राज्य की स्थापना हुई। भाषा के आधार पर उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया। राजधानी दिल्ली को उन्नीस सौ छप्पन में केंद्र शासित राज्य बना। बेजवाड़ा गोपाल रेड्डी को उन्नीस सौ छप्पन में आंध्र राज्य के मुख्यमंत्री से पदमुक्ति हुई। नीलम संजीव रेड्डी ने उन्नीस सौ छप्पन में आंध्र राज्य के मुख्यमंत्री पद को ग्रहण किया। उन्नीस सौ छप्पन में केरल राज्य की स्थापना हुई। उन्नीस सौ छप्पन में आंध्र प्रदेश राज्य की स्थापना हुई। उन्नीस सौ छप्पन में हैदराबाद राज्य प्रशासनिक रूप से समाप्त हो गया। एस निजलिंगप्पा ने उन्नीस सौ छप्पन में कर्नाटक के मुख्यमंत्री पद को ग्रहण किया। पंडित रविशंकर शुक्ल ने उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री पद को ग्रहण किया। उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा राज्य की स्थापना हुई। उन्नीस सौ छियासठ में चंडीगढ़ राज्य की स्थापना हुई। उन्नीस सौ बहत्तर में कांगड़ा जिले के तीन जिले कांगड़ा, ऊना तथा हमीरपुर बनाए गए। उन्नीस सौ तिहत्तर में मैसूर का नाम बदलकर कर्नाटक किया गया। भारत की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद उन्नीस सौ चौरासी में देश में सिख विरोध दंगे भड़क गए। दो हज़ार में छत्तीसगढ़ राज्य का गठन हुआ। रिजर्व बैंक ने दो हज़ार आठ में बड़ोदरा से संचालित वित्त company Messrs H D F C finance limited का पंजीकरण रद्द किया। भारत भारत के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी की पत्नी नीता अंबानी का जन्म उन्नीस सौ चौसठ को हुआ था। भारतीय अभिनेत्री एवं पूर्व मिस वर्ल्ड ऐश्वर्या राय का जन्म उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ। उन्नीस सौ सतासी को भारतीय अभिनेत्री इलियाना डिक्रूज का जन्म हुआ था। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री बेरोजगारी भत्ता योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री बेरोजगारी भत्ता योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक वायरल व्हाट्सएप मैसेज में दावा किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत सरकार बेरोजगार युवाओं को हर महीने छह सौ रुपए का भत्ता दे रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि मैसेज फर्जी है, भारत सरकार ऐसी कोई योजना नहीं चला रही, कृपया ऐसे मैसेज फॉरवर्ड न करें। एप्पल आईफोन हैकिंग मामले में सरकार ने दिए जांच के आदेश। केंद्रीय संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर जानकारी देते हुए बताया गया कि हम एप्पल से प्राप्त अधिसूचना के बारे में कुछ सांसदों के साथ साथ अन्य लोगों के मीडिया में देखे गए बयानों से चिंतित है। मीडिया रिपोर्टों के अनुसार उन्हें प्राप्त अधिसूचना में उनके उपकरणों पर राज्य प्रायोजित हमलों का उल्लेख है। इस मुद्दे पर एप्पल द्वारा दी गई जानकारी अस्पष्ट और गैर विशिष्ट प्रकृति की लगती है। एप्पल का कहना है कि ये सूचनाएं शायद उन सूचनाओं पर आधारित है जो अधूरी या अपूर्ण है। इसमें यह भी कहा गया है कि कुछ एप्पल खतरे की सूचनाएं गलत अलार्म या कुछ हमलों का पता नहीं चल पाती है। एप्पल ने यह भी दावा किया है कि एप्पल आईडी उपकरणों पर सुरक्षित रूप से एनक्रिप्टेड है, जिससे उपयोगकर्ता के स्पष्ट अनुमति के बिना उन तक पहुंच या पहचान करना बेहद मुश्किल हो जाता है। यह एनक्रिप्शन उपयोगकर्ता की एप्पल आईडी की सुरक्षा करता है और यह सुनिश्चित करता है कि यह निजी और संरक्षित रहे। भारत सरकार सभी नागरिकों की गोपनीयता और सुरक्षा की रक्षा करने की अपनी भूमिका को बहुत गंभीरता से लेती है और इन अधिसूचनाओं की तह तक जाने के लिए जांच करेगी। उन्होंने कहा कि ऐसी जानकारी और व्यापक अटकलों के आलोक में हमने एप्पल से कथित राज्य प्रायोजित हमलों पर वास्तविक सटीक जानकारी के साथ जांच में शामिल होने के लिए भी कहा है। व्हाट्सएप पर अब एक साथ इकतीस लोगों को करे call. Instant messaging app WhatsApp ने ग्रुप कॉलिंग की लिमिट बढ़ा दी है। अब एक साथ आप इस मैसेजिंग ऐप पर इकतीस लोगों के साथ बात कर सकते हैं। पहले व्हाट्सएप पर ये लिमिट सात थी, जिसे बढ़ाकर पंद्रह किया गया। अब इसे बढ़ाकर इकतीस कर दिया गया है। आपको बता दें कि व्हाट्सएप ने फिलहाल इस फीचर को आईओएस वर्जन के लिए ही लाइव किया है। आपको बता दें कि व्हाट्सएप ने पिछले साल इस फीचर का ऐलान किया था और बताया कि आने वाले समय में ग्रुप कॉल्स में कुल बत्तीस यूजर्स एक साथ बात कर सकेंगे। नया फीचर काफी हद तक माइक्रोसॉफ्ट टीम्स और गूगल मीट के समान एक साथ कई लोगों को मीटिंग करने में मदद करेगा। बता दें कि व्हाट्सएप ने इस फीचर को फिलहाल आईओएस वर्जन के लिए लॉन्च किया है, जिसमें ये यूजर्स अब इकतीस लोगों के साथ ग्रुप कॉल कर सकते हैं। शीतकालीन सत्र पर विधानसभा स्पीकर का बयान आया सामने। 6 नवंबर से बिहार विधानमंडल के शीतकालीन सत्र की शुरुआत हो रही है, जो कि 5 दिन यानी कि 10 नवंबर तक चलेगी। ऐसे में अब इस शीतकालीन सत्र को लेकर बीते दिन विधानसभा स्पीकर अवध बिहारी चौधरी के द्वारा कहा गया कि यह सत्र छोटा है लेकिन महत्वपूर्ण है। इस सत्र में कई विधायी कार्य और अन्य कार्य किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि विधानसभा संचालन करने में हमारी जो जिम्मेदारी है, उस जिम्मेदारी को हमारे द्वारा पूरा किया जाएगा। सत्र अच्छे से चल सके इसको लेकर आसान से लेकर विधानसभा के सभी पदाधिकारी और कर्मचारी तत्परता से लगे हुए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिसूचना के मुताबिक सत्र के पहले दिन नए चुने गए प्रतिनिधि शपथ ग्रहण करेंगे और इसके साथ ही वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस का सेकेंड सप्लीमेंट्री बजट सदन के पटल पर रखा जाएगा। सत्र के दूसरे दिन और तीसरे दिन राजकीय विधेयक और राजकीय कार्य निपटाए जाएंगे। चौथे दिन वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस का सेकेंड सप्लीमेंट्री बजट पर चर्चा होगी और पांचवें दिन यानी कि अंतिम दिन गैर सरकारी सदस्यों के काम निपटाए जाएंगे और इसी दिन गैर सरकारी संकल्प पारित किए जाएंगे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने जलवायु परिवर्तन और परमाणु ऊर्जा पर 2023 अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है? Option A America, option B Bharat, option C UAE, option D रूस।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी यूएई। अगला सवाल, हाल ही में जारी हरून इंडिया रिच लिस्ट 2023 के अनुसार कौन सबसे अमीर भारतीय की सूची में शीर्ष स्थान पर है? Option A Ratan Tata, option B Gautam Adani, option C Mukesh Ambani, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मुकेश अंबानी। अगला सवाल, बिहार में नक्सलवाद की शुरुआत किस जिले से हुई थी? Option A nalanda, option B Bhojpur, option C Gaya, option D Patna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भोजपुर। अगला सवाल, देश में पहली बार राजनीतिक जांच आयोग का गठन किस राज्य में हुआ? Option A Uttar Pradesh, option B Bihar, option C Paschim Bengal, option D Rajasthan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बिहार। अगला सवाल, संपूर्ण क्रांति देश के किस राज्य से संबंधित है? Option A Rajasthan, option B Uttar Pradesh, option C Bihar, option D Paschim Bengal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बिहार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विवेक मिश्रा, मोहम्मद फहीम, सदुल्लाह पलवी, प्रहलाद कुमार, राजीव कुमार, मंजू देवी, अमित मोहम्मद अफजल मंसूरी, अतीक खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, अजय भारती, गोनर शर्मा, कस्तूरी शर्मा, सानिया परवीन, लक्ष्मी मेहता। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप किस क्षेत्र से हमारे द्वारा प्रसारित किए गए 25 खबर को देख रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।